पहला सवाल है कि अक्टूबर 2019 में केंद्र सरकार द्वारा विज्ञान तक्नीकी इंजिनियरिंग और गणित के छेतर में च्छात्राओं की भागीदारी बढ़ाने है तो शुरू की गई योजना का क्या नाम है तो किस योजना का नाम है विज्ञान जेटी योजना जिसके म जमरानी बांध पर योजना को पर्यावरनिय मंजूरी परदान की यह पर योजना उतरा खंड में किस नदी पर निर्मित की जा रही है तो उतरा खंड के गोला नदी पर यह पर योजना निर्मित की जा रही है तो उतरा खंड राज में निर्मित की जा रही है तो उतरा खं किस राज्य सरकार ने वायू कारी करने है तो उत्रेवरित्रा सर्जन व्यापार, योजन स्थान ऐसे जई करने वाला जो है राजसी बुजरात है, और जो की इसके माध्यम से जो है ट्रेडिंग कारिकरम सुरू किया जाएगा तो नेक्स्ट यहाँ पर है कि 28 सितंबर 2019 को भारतिय प्रद्योग की संस्थान IIT कानपूर के द्वारा IIT कानपूर के साथ साजिधारी में रेल मंतराले और ज्यान पर द्योगी की मंतराले द्वारा मार्डन कोच फैक्ट्री राइबरैली में सुरू किये गए पालेट प्रोजेक्ट का क्या नाम है तो इसका नाम इंडस्ट्री 4.0 रखा गया और अगला है कि भारत और नीदर लेंड द्वारा लोटस HR के दूसरे च कि भारत और नीदर लेंड के पीच की द्वारा कि जा रही है तो इतना डीप नहीं पूचा जाएगा लेकिन ये जरूर पूचा जा सकता है कि कन्यासरी विश्विद्याले के इस्थापना निम्लिकित में से की साराज की द्वारा की गई है तो इसका उत्तर हो जाएगा मुख्यमंत्री सहरी सलम स्वास्त योजना की सुरुवात की गई उसका उत्तर होगा 36 गड़ 17 सितंबर 2019 को इसने देश में बित्य समाविशन को बढ़ावा देने के उद्देश से भरोसा बचत खाता लांच किया है इसका उत्तर होगा एरटेल पेमेंट्स बैंक ने और 13 सितं कंडू ने पशिमी कमांग जिले के दीछी गाउं में निर्मित दीछी जल विद्द पर्योजना का उत्तर होगा नैल को 12 सितंबर 2019 को पलहन मंत्री नरेंदर मोदी ने पढ़ान मंत्री किशान मान धन योजना योजना व्यापारियों और स्वारोजगार में लगे वैक्तियों के लिए राश्टिय प्यंसन योजना का सुभारम कहा किया तो ये सुभारम में किया गया है राश्टि जो की जारखंड की राजधानी है 18 सितंबर 2019 को केंदरिय मंत्री थावर चंदग हलोत ने शुगम में भारत अवियान के तहत की सपूरोटल की शुरुवात की है तो इस कारिकरम का नाम है राश्टिय पसूरोग नियंतरन कारिकरम और वही पर 11 सितंबर 2019 को केंदरिय मानो संसाधन विकास राज मंत्री संजय धोत्रे ने नई दिल्ली में जीवन कोसल पाठेकरम लांच किया है यह पाठेकरम किसके द्वारा विक्सित किया गया है तो इस विभाग का नाम है हैपीनेस विभाग और दक्षिन एसिया की पहली क्रास बार्डर पेट्रोल्य मुतपाद पाइंप लाइन परियोजना कहां से कहां तक निर्मित की गई है तो यह निर्मित की गई है बिहार के मोतिहारी से लेकर के नेपाल के अमल लेख गंज तक 12 सितंबर 2019 को प्रदहनमंती नरेंद्र मोदी ने हरकंड की शाहिव गंज में गंगा नदीपर निर्मित भारत की दूसरे मल्टी माडल टर्मिनल को राष्ट को समच्पित किया इस टर्मिनल का निर्माड किस पर्योजना के तहत किया गया है तो इसका निर्माड जलमार्ग व योजना और गला है तीन सितंबर 2019 को दिल्ली सरकार ने जैभी ममुक्ष मंतरी पर्तिभाविकास योजना के तहत बेभिन परतियोगी परिक्षाओं की कोचिंग हेतु परदत आर्थिक सहाईता को 40,000 रुपे से बढ़ा कर कितना कर दिया है तो ये बढ़ा करके कर दिया गय सितंबर 2019 में कि सराजी की पुलिस ने सी पलान एप लांच किया है तो इसका उत्तर होगा उत्तर परदेश पुलिस के द्वारा देश का पहला बैंक कौन है जिसने अपने चेश्टों पर मुद्रा की गिंती हेतु रोबोटिक आर्म्स की तैनाती की है तो इस बैंक का नाम ह आई सी आई सी आई बैंक और अगला है कि 30 अगस्त 2019 को केंद्रे स्वास्त और परिवार कर लियाना मंतरी डाक्टर सासबार धन ने नई दिल्ली सित्किस अस्पताल में स्पोर्स इंजरी केंद्र विस्तार पर्योजना की अधार सिला रखी है यानि कि नई दिल्ली के सफद अधर गंज अस्पताल में खोला जाएगा 28 अगस्त 2019 को केंद्रिये मानों संसाधन विकास मंतरी रमेश वोखरियार निसंकने इसकूली सिक्षा को सुद्रिन करने के उद्देश से विस्तों के सबसे बड़े आनलाइन जंक्शनों में सामिल एक इक्रित आनलाइन जंक्शन इसकूल एजुकेशन सगुन का सबारंब किया है एक इक्रित आनलाइन जंक्शन इसकूल एजुकेशन सगुन तो इसका सुबारंब कहां पर किया है इसका सुबारंब नए दिल्ली में किया है 28 अगस्त 2019 को किस देश ने 20 सुका पहला Facial Biometrix Data अधरित नाविक पहचान दस्त वेट लांच किया है तो इसका उत्तर होगा भारत 30 अगस्त 2019 को किस राज सरकार ने राज के गरीब परिवारों को सामाजिक शुरक्षा परदान करने हैं तो मुख्यमंत्री समर्द्धी परिवार योजना की सुवात की है तो इसका उत्तर होगा हर्याणा जिन्होंने मुक्ष मंत्री समर्दी परिवार योजना प्रारंब की है ताकि गरीबों को सामाजिक्स रक्षा प्रदान किया जाए और अगला है कि केंद्रिय मानों संसाधन विकास मंत्री रमेश पो खरियाल निसंक ने देश भर में 42 लाख प्रार्थमिक सिक्षकों को पर सिक्षन परदान करने में तो नई दिल्ली इस्थित डाक्टर अंबेड कर अंतर राष्टे केंद्र में 12 अगस्त 2019 को किस राष्टे मिसं का सुभारंब किया तो इस मिसं का नाम है निष्ठा जिसका पूरा नाम है राष्टे श्कूल प्रदाना द्यापक तो उन सिक्षक समगर उननती पहल 22 अगस्त 2019 को किस मंतराले ने प्रोजेक्ट स्योर के सुरुवात की गोशना की है तो इसका उत्तर होगा केंद्री कपड़ा मंतराले राष्टी स्वास्त मिसं द्वारा जारी निसुर्क आवसदी का रैन्वन योजना रैंकिंग में कौन सा राज्य पहले अस्थान पर है तो इसका उत्तर होगा रैंकिंग का नाम एक बार पुना देखने इसका नाम है आवसदी का रैन्वन योजना ये योजना है इसके तह होगा 36 गर सरकार 17 अगस्त 2019 को प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी और भूटान के प्रधान मंत्री लोटे सेरिंग ने मांग देशू नदीपर प्रधान में स्थित है और अगला है कि 17 अगस्त 2019 को मड़ीपूर के मुक्र मत्री एन बीरेंदर सिंग ने राज्य के सरकारी स्कूलों को बुनियादी धाचे में सुधार रहेतू फगाडाबा सिक्षा बेहतर बनाओ देखे फगाडाबा यह योजना है इसका मतलब होता है कि सिक्षा को बेहतर बनाओ इसका सुभारम किया है योजना के अंतरकत पहले चरण में कितने विधान सभा छेतरों में से प्रतेक में से एक स्कूल का चैन किया जाएगा जहां पर फगाडाबा योजना किर्यान मित की जाएगी तो ऐसे 60 विधान सभा छेतरों में से एक विध की गई थी दो अक्टूबर 2019 को लेकिन सवाल ऐसे नहीं पूछा जाएगा सवाल पूछा जा सकता है कि हाल ही में मों सरकार पहल किस राजिक के द्वारा सुरू किया गया है तो इसका उत्तर हो जाएगा उडिसा एक अगस्त 2019 को वन नेशन वन कार्ड योजना के तहट योजना जाना अंदर परदेश, महाराष्ट और गुजरात सामिल थे और जुलाई 2019 में केंद्रिये उर्जा मंतराले द्वारा परदत जानकारी के अनुसार 211.97 मेगावाट की अस्थापित चमता के साथ देश में रूपता परियोजना की अस्थापना में कौन सा राज पहले अस्थान पर है तो इसका उत्तर होगा गुजरात और अगला सवाल है कि 16 जुलाई 2019 को आर्थिक मामलों पर मंतरी मंदलिये समिती ने दिबांग अब अहुद्देश से परियोजना है तो यह पर योजना की सराज में स्थित है और देखें आपर 1600 करोन रूपए की जो है वह पहले से ही जो है इंडिया developing economy योजना के तहट योजना की देखरेखेतू किसकी अध्यक्षता में समिती का गठन किया गया था तो इस्ट्राइड की जो है देखरेख के लिए एक समिती बनाई गई थी जिसके अध्यक्षते प्रोफेशर भूशन पटवर्धन और अगला है कि 14 जुलाई 2019 को उ सथा है ना कि कोई ट्रेन है 3 अगस्त 2019 को किसर राज्य में समाज में लड़कियों की सामाजिक आर्थिक इस्तिति को मजबूत करके बाली का जनमदर में सुधार लाने है तू उनकी स्कूल रापाउट दर और बाल विवाह को रोकने के उद्देश से वहली दिक्री योजना शुरू की गई है तो यह इसका उत्तर होगा गुजरात यहां पर सवाली भी आ सकता है कि हाल ही में वहली दिक्री योजना निम्लिखित मिस्से किससे संबन दित है तो लड़कियों के जो है सामाजी कुथान से संबन दित है और यह योजना सुरू करने वाला इस्टेट परियावरन कारिकरम और किस देश ने पारी के घातक पर भाव को रोकने है तो एक नई परियोजना शुरू करने की गुशना की जिसके तहट एसिया परसांत छेतर में एक छेतरिये पारा निगरानी परियोगसाला नेटवर्ट की अस्थापना की जाएगी तो इसका नाम है ये सरवत सेहत भीमा योजना है नाम फोड़ा वहाँ पर असपस मेंसन नहीं है तो ये शुरू करने वाला राज है पंजाब और अगला है कि गोदावरी नदी परिस्थित कलेश्वरम सिचाई पर योजना की सराज में स्थित है और अगला है कि डगमरा जल्विद्यूत पर योजना जिसकी छमता 130 मेगावाट है कि सराज में स्थित है तो ये बिहार की सुपॉल जिला में स्थित है और बीपियसी के पॉइंट आप यू से ये सवाल बेहत ज्यादा महात्पूर है और एक सवाल यहाँ पर ये भी पूछा जा सकता है कि डगमरा जल्विद्यूत पर योजना इसकी छमता कितनी है तो इसकी छमता 130 मेगावाट है चुकि बिहार में इस तरह की सवाल पूछने का ट्रेंड भी देखा जाता है जून 2019 में बिहार सरकार दारा सुरू की गई मुक्ष मंत्री बरदजन पंसन योजना के तहत 60 वर्स से अधिक आयू के गरीब लोगों और 80 वर्स से अधिक आयू के लोगों को परती माह कितनी राशी प्रदान की जाएगी तो साथ होएगि वर्स से अधिक आयुके, जो गरीब लोग होंगे, उनको चार सो रुपे परिमा पिंसन मिलेगा, वहीं पर अखी वर्स से जो अधिक होंगे उनको पांचार्थों परिमा प्रिमा परात होगा। और नेक्स्ट है कि व्यापारियों के लिए सुरू की गई पेंसन योजना के अंतरगत केंदर सरकार परतिमाहला भार्थियों को नियूंतम कितनी रासी पेंसन के रुपे परदान करेगी तो यहाँ पर तीन हजार रुपे प्रतिमा जो है नियून तम रासी प्रदान की जाएगी प्रेंसन के तौर पे और अगला है जून 2019 में की सरागी में महिलाओं की सुरक्षा है तू पिंक सार्थी वाहन सुरू किया गया आई-ओ-सी-अल बी-पी-सी-अल और एच-पी-सी-अल की हिस्सेदारी कितने पर्सद है तो आई-ओ-सी-अल की हिस्सेदारी पचास पर्सद है बी-पी-सी-अल की हिस्सेदारी पचीस पर्सद है और एच-पी-सी-अल की हिस्सेदारी पर्सद है और यह परियोजना है कांध सब्सक्राइब करने वाली भारत की पहली मैट्रो पर योजना कौन है तो इसका नाम है दिल्ली मैट्रो कार्पोरेशन हमारे अन्य वीडियो देखने के लिए आप यूटूब पर एक्जाम स्टेडी एक्सी सर्च करें वहां पर आपकी परिक्षा के लिए हाथ से बहुत सारे बहुत वीडियो और तक्ष्व की जानकारी वहां पर ली गई है और और अधिक प्लेइलिस्ट देखने के लिए उपर आई बटन पर आपको जो है लिंक मिल जाएगी पुरी की पुरी प्लेइलिस्ट मिल जाएगी वहां से आप वीडियो तक जा सकते हैं